Hello everyone, greetings from Dr Rashmi's homeopathy. Friends, आज हम जानने वाले हैं सोरिएटिक आर्थराइटिस के बारे में। रूमेटॉइड आर्थराइटिस और ऑस्टियोआर्थराइटिस के ऊपर ऑलरेडी वीडियोस जो है पब्लिश्ड हो चुकी है, लेकिन आज मैं बात करने जा रही हूँ तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्म जो आर्थराइटिस का होता है, सोरिएटिक आर्थराइटिस के बारे में। तो फ्रेंड्स, जो सोरिएटिक आर्थराइटिस है ये दो अलग अलग शब्द से मिलकर के बना हुआ है, सोरिएसिस और आर्थराइटिस। तो सोरिएसिस के कारण अगर आपको आर्थराइटिस हो रहा है तो उसको हम बोलते हैं सोरिएटिक आर्थराइटिस। ये करीब 50 से लेकर 70% केसेस में देखा जाता है कि जो आर्थराइटिस हो रहा है वो हमेशा सोरियासिस के बाद होता है, लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि सोरियासिस से पहले ही आपको आर्थराइटिस हो जाता है और आपको सोरियासिस बाद में आता है। ये करीब 20% केसेस में देखा जाता है, तो इसको भी हम सोरिएटिक आर्थराइटिस में ही लेते हैं। तो फ्रेंड, जिन लोगों को सोरियासिस होता है, अब मैं डिटेल में बताऊंगी कि सोरियासिस क्या होता है। तो जिन लोगों को सोरियासिस होता है, करीब 20% चांसेस इस बात के होते हैं कि उनको आगे चल करके आर्थराइटिस की प्रॉब्लम हो सकती है। तो जो सोरियासिस होता है एक ऑटो इम्यून कंडीशन होती है, आपके स्किन को अफेक्ट करती है, आपके आइज़ को अफेक्ट करती है, आपके जॉइंट्स को अफेक्ट करती है और आपके नेल्स को अफेक्ट करती है। ये चार इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं जो आपकी इस बीमारी के द्वारा अफेक्टेड होती है। सोरियासिस एक ऐसी चीज़ है जिसमें सबसे ज़्यादा लोग होम्योपैथी में आते हैं क्योंकि सबसे अच्छा इलाज इसका होम्योपैथी में ही पाया जाता है। तो अगर आपको सोरियासिस के कारण आपके जॉइंट्स अफेक्टेड हो रही हैं तो उसको हम सोरियाटिक आर्थराइटिस बोलते हैं। और सोरियाटिक आर्थराइटिस रूमेटॉइड आर्थराइटिस के जैसा ही होता है, बस थोड़ा सा डिफरेंस होता है। जो रूमेटॉइड आर्थराइटिस होता है उसमें आपका जो आर ए फैक्टर होता है वो पॉजिटिव होता है। रूमेटॉइड आर्थराइटिस में ये सारे सिम्टम्स भी होते हैं लेकिन थोड़े से ज़्यादा डिग्री में होते हैं और उसकी प्रोग्नोसिस सोरियाटिक आर्थराइटिस से थोड़ी कम अच्छी होती है, मतलब उसका इलाज उतना अच्छा नहीं होता जितना सोरियाटिक आर्थराइटिस का होता है। तो सोरियाटिक आर्थराइटिस को सीरो नेगेटिव आर्थराइटिस बोलते हैं। सीरो नेगेटिव का मतलब हुआ कि इसमें आपका आर ए फैक्टर नेगेटिव है। अब हम जानते हैं कि जो सोरियाटिक आर्थराइटिस होता है इसके कितने टाइप्स होते हैं और उसके क्या-क्या सिम्टम्स होते हैं। तो फ्रेंड्स, जो ये प्रॉब्लम होती है सोरियाटिक आर्थराइटिस, ये करीब पांच तरह की होती है। सबसे पहला जो होता है वो होता है एसिमेट्रिक आर्थराइटिस। अब एसिमेट्रिक का मतलब हुआ कि आपके शरीर में कोई भी एक दो पार्ट अफेक्टेड हो सकते हैं, और जैसे कि आपका ये पार्ट, मतलब आपका एल्बो जॉइंट, आपका नी जॉइंट, आपका एंकल जॉइंट, कोई भी एक जॉइंट अफेक्टेड हो सकता है, एक ही साइड आपका अफेक्टेड हो सकता है। तो ये थोड़ा सा माइल्ड फॉर्म होता है और करीब 40% लोगों में ये प्रॉब्लम देखी जाती है। इसकी प्रोग्नोसिस काफ़ी अच्छी रहती है, पूरा इलाज लेने के बाद ये पूरी तरह से ठीक हो जाता है।
इसके बाद दूसरा जो टाइप आता है वो होता है सिमेट्रिक। अब सिमेट्री का मतलब हुआ कि अगर आपका ये जॉइंट अफेक्टेड है तो अदर साइड का भी दूसरा जॉइंट अफेक्टेड होगा। मतलब आपकी एल्बो जॉइंट है तो दोनों साइड के एल्बो जॉइंट है, नी है तो दोनों साइड की नी है, एंकल है तो दोनों साइड का एंकल है, आपकी रिस्ट है तो दोनों हाथों की रिस्ट है। तो जो भी जॉइंट्स हैं दोनों साइड के अगर अफेक्टेड हो रहे हैं तो उसको हम बोलते हैं सिमेट्रिक सोरिएटिक आर्थराइटिस। ये जो होता है ये थोड़ा सा सिवियर होता है पहले वाले से और इसकी प्रोग्नोसिस उतनी अच्छी नहीं होती है, लेकिन फिर भी आर्थराइटिस यानी रूमेटॉइड आर्थराइटिस से इसका जो प्रोग्नोसिस होता है वो बेटर होता है। तीसरा जो टाइप आता है उसको हम बोलते हैं डिस्टल इंटरफेरेंजियल जॉइंट। अब डिस्टल इंटरफेरेंजियल जॉइंट क्या होते हैं? ये हमारे जो जॉइंट्स होते हैं छोटे छोटे से जॉइंट, ये पैरों में भी हो सकते हैं, हाथों में भी हो सकते हैं। तो जो आपके नेल्स का लास्ट जॉइंट होता है, जो आपकी फिंगर्स का लास्ट जॉइंट होता है, नेल से जस्ट पहले वाला जो जॉइंट होता है, दिस जॉइंट, ये वाला जो जॉइंट होता है, इसको हम बोलते हैं डिस्टल इंटरफेरेंजियल जॉइंट। अगर ये अफेक्टेड होता है तभी भी ये सोरिएटिक आर्थराइटिस का ये पार्ट होता है। इसकी प्रोग्नोसिस काफ़ी अच्छी होती है और करीब करीब पंद्रह परसेंट लोगों को ये असर दिखाता है। इसके अलावा एक वैरायटी आती है जिसको हम बोलते हैं स्पॉन्डी आर्थराइटिस। जहां पर भी वर्ड स्पॉन्डी आएगा उसको हम बोलते हैं जो कि रिलेटेड होता है आपके स्पाइनल कॉर्ड से। तो अगर आपके स्पाइनल कॉर्ड से रिलेटेड है तब हम इसको बोलते हैं स्पॉन्डी आर्थराइटिस या सोरिएटिक आर्थराइटिस का एक टाइप होता है। इसकी प्रोग्नोसिस भी उतनी अच्छी नहीं होती है और ये जो असर होता है करीब करीब पंद्रह परसेंट लोगों में ये देखा जाता है। इसके अलावा जो लास्ट टाइप होता है, जो फिफ्थ टाइप होता है, उसको हम बोलते हैं आर्थराइटिस म्यूटिलेंस। ये सबसे सिवियर फॉर्म होता है सोरियाटिक आर्थराइटिस का। करीब करीब पाँच परसेंट लोग इससे अफेक्टेड होते हैं और इसकी प्रोग्नोसिस अच्छी नहीं होती है, मतलब इसका जो इलाज है, उसका जो रिजल्ट है वो अच्छा नहीं मिलता है। तो पांच तरह की सोरियाटिक आर्थराइटिस की प्रॉब्लम होती है। अब हम जानते हैं कि इसकी जो सिम्टम्स होते हैं वो क्या देखने को मिल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके जो सिम्टम्स होते हैं वो डिपेंड करता है कि कौन सा पार्ट अफेक्टेड हो रहा है। अगर आपकी स्किन पे प्रॉब्लम आ रही है तो आपकी स्किन में स्केली पैचेस बनेंगी, लाइनें पड़ जाएंगी और स्किन, आपकी स्किन काफ़ी उभरी हुई सी लगेगी, वहाँ पर वाइट कलर की लाइनें सी बनी होंगी और इसकी जो बाउंड्री होती है बनी होती है, जो भी पैचेस में बाउंड्री बनी होती है, स्किन उठी हुई होती है, थोड़ी मोटी होती है, बहुत ज़्यादा इची होती है, ये सारे सिम्टम्स होते हैं आपके सोरियासिस के। पतली पतली सी परतें जो है निकलती रहती हैं, क्योंकि जो आपकी स्किन होती है वो स्किन को शेड नहीं कर पाती, जो सेल्स होते हैं वहीं जमा होते रहते हैं, तो मोटी परत इसमें बन जाती है। आंखों पे भी इसका असर आता है जो कि कंजक्टिवाइटिस कॉज करती है, मतलब आपकी आंखों में इन्फेक्शन कॉज कर देती है, इसके कारण स्वेलिंग हो सकती है, आपको आपको आंखों में जो दर्द हो सकता है या आंखों में लाइट पड़ती है, फोटोफोबिया हो सकता है, तो आंखों में एक सोरनेस सी महसूस हो सकती है।
इसके अलावा नेल्स में काफ़ी अच्छा असर इसका देखा जाता है, एक अच्छा खासा आपको फ़र्क पता लगेगा। जो नेल्स होते हैं, स्पेशली आपके नेल्स हैं, ये आपके नेल बेड से उठ, उठने लगते हैं। हमारे जो नेल्स होते हैं चिपके हुए होते हैं उंगलियों में, ये नेल्स हो हैं उखड़ने लगते हैं, थोड़ी थोड़ी सतह आपकी छोड़ते रहते हैं और काफ़ी पेशेंट्स में पूरी तरह से निकल जाते हैं। और नेल्स के ऊपर ऐसे लगता है जैसे गड्ढे गड्ढे से बने होते हैं सोरिएटिक आर्थराइटिस में। तो नेल्स काफ़ी टिपिकल होते हैं, आप नेल्स को देख करके पता चल सकता है कि ये नेल्स का सोरियासिस है या नेल्स में सिम्टम्स आ रहे हैं। इसके अलावा जॉइंट्स में स्वेलिंग होगी, बहुत ज़्यादा रेडनेस होगा, हीट होगा और बहुत ज़्यादा स्टिफनेस होगा। तो ये चार पांच मेन मेन इंपॉर्टेंट सिम्टम्स होते हैं जो सोरियासिस में देखे जाते हैं। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपके साथ शेयर करना है वो ये है कि जितने भी ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स होते हैं उसमें फ्लेयर अप्स होते हैं और रेमिशंस होते हैं। मतलब वो बीमारी थोड़ी देर उठेगी, फिर थोड़ी सी दब जाएगी, फिर उठेगी, फिर थोड़ी दब जाएगी, तो इसको हम फ्लेयर अप्स और रेमिशंस बोलते हैं। हर तरह की बीमारी में ये प्रॉब्लम देखी जाती है। तो सेम ऐसे ही होता है सोरिएटिक आर्थराइटिस में। थोड़ी देर तक पेशेंट को प्रॉब्लम बढ़ी हुई सी लगेगी, जैसे सर्दियों में ज़्यादातर होता है कि वो प्रॉब्लम लगे कि बहुत बढ़ गई है, जैसे जैसे थोड़ा सा मौसम में बदलाव आएगा, थोड़ा टेम्परेचर बढ़ेगा, उसको आराम मिल जाएगा। तो पेशेंट को क्या लगेगा कि मेरा जो प्रॉब्लम है वो काफ़ी ठीक हो गया और उसका इलाज वो नहीं लेता है। लेकिन वो बीमारी अंदर ही अंदर बढ़ती रहती है और कई बार ये इनक्योरेबल भी हो जाती है। इन्वेस्टिगेशंस की अगर हम बात करें कि क्या क्या इन्वेस्टिगेशंस करा करके आप कंफर्मेशन कर सकते हैं, वो ये है कि इसमें ईएसआर और सीआरपी कराया जाता है। ईएसआर और सीआरपी दोनों ही बढ़े हुए होते हैं, लेकिन आपका जो रूमेटॉइड आर्थराइटिस फैक्टर होता है और जो आपका एएनए एंटीबॉडीज होता है वो इसमें नेगेटिव होती है। तो इन्वेस्टिगेशंस कराने के बाद कंफर्मेशन आपको मिल जाती है और कई बार इसके जो सिम्टम्स होते हैं देख करके फिजिकल एग्जामिनेशन से ही पता लग जाता है। इन्वेस्टिगेशंस आप इसके कंफर्मेशन के लिए करा सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि मैनेजमेंट क्या होता है सोरिएटिक आर्थराइटिस का। तो फ्रेंड, जितने भी आपको ये ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स होते हैं उसमें mental exertion, mental tension, stress बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता है इसको बढ़ाने के लिए। तो आपको स्ट्रेस कम से कम लेना है। और कई बार ऐसा होता है कि जॉइंट पेन्स अगर आपको होते हैं तो आप एक्टिविटी करना बंद कर देते हैं, आप रेस्ट करने लगते हैं, तो आपकी जो बोन्स है, आपकी जो स्किन है, आपका जो जॉइंट है उसी फॉर्म में रहने लगता है। तो कितना भी आपको दर्द हो रहा हो लेकिन हल्की फुल्की एक्सरसाइज थोड़ा बहुत आप अपने हाथों पैरों को ज़रूर चलाते रहें। वज़न अगर आपका ज़्यादा है तो वज़न ज़रूर कम करें और घर में अवेलेबल जितनी भी हमारी एंटी इन्फ्लामेटरी हर्ब्स होते हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें। जो भी सोरियाटिक आर्थराइटिस के पेशेंट हैं वो गार्लिक और जिंजर को अपने डाइट में ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें और पानी भी कम से कम सात से आठ ग्लास पिए, क्योंकि जो पानी होता है ये हमारे शरीर के सारे टॉक्सिन्स को दूर करता है और हमारे जितने भी हमारे बॉडी में केमिकल्स बन रहे होते हैं, जो भी बाई प्रोडक्ट्स हो रहे होते हैं मेटाबॉलिज्म के, उनको बाहर निकालता है। इसके अलावा आपके स्किन पे अगर बहुत ज़्यादा इचिंग हो रही है तो आप मॉइस्चराइज करके अपनी स्किन को रखें और साथ के साथ किसी भी तरह के हार्श सोप वगैरह को ना यूज़ करें। अब मैं बात करती हूँ कुछ इंपॉर्टेंट होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में।
तो फ्रेंड्स, जो सोरिएटिक आर्थराइटिस का ट्रीटमेंट है कई बार इसलिए नहीं हो पाता है क्योंकि बहुत सारे पेशेंट आते ही बोलेंगे कि मुझे कोई क्रीम दे दो जो मैं अपनी स्किन पे लगा लूँ, या मुझे कोई ऑयल दे दो जो मैं अपनी जोड़ों में मसाज कर लूँ। तो जो होम्योपैथी का सिस्टम होता है वो डिफरेंट होता है than the allopathic system. Homeopathic system में वी टेक द कॉन्स्टिट्यूशनल, जो पेशेंट का स्पेसिफिक सिम्टम होता है उसके अकॉर्डिंग हम ट्रीटमेंट देते हैं। आप कितने भी क्रीम्स ऑयल्स लगा सकते हैं, उससे कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन उससे आपका ट्रीटमेंट हो सकता है, ये गलत है। तो होम्योपैथी में जब हम पूरी केस टेकिंग करते हैं, हमें जानने की कोशिश करते हैं कि पेशेंट का स्वभाव क्या होता है, specially in case of chronic autoimmune diseases. तो ऑटो इम्यून केसेस में हम ज़रूरी है कि उसका पूरी केस टेकिंग करते हैं। तो पूरी केस टेकिंग में कम से कम 20 से लेकर 30 मिनट का समय लग सकता है, लेकिन ये जो बीमारी है ये पूरी तरह से जा सकती है सिर्फ एक स्पेसिफिक homeopathic treatment से। तो इसमें सबसे पहली दवा, क्योंकि कुछ फ्रंट लाइन मेडिसिन है जो सबसे ज़्यादा केसेस में दी जाती है और सबसे अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं, उनके बारे में हम शेयर करने वाली इन्फॉर्मेशन। तो सबसे पहली दवा जो दी जाती है सोरिएटिक आर्थराइटिस के केसेस में वो है सल्फ़र। सल्फ़र को हम देते हैं अगर बहुत लंबे समय से आपको सोरियासिस की प्रॉब्लम रहती है, पेशेंट को बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है, बहुत ज़्यादा वो पसीना उसको निकलता है, बहुत शरीर हॉट रहता है उसका, और उसके साथ में उसको जो सोरियासिस है बहुत ज़्यादा ज़िद्दी हो गया है, इंड्यूरेटेड हो गया है, हार्ड हो गया है और बहुत ज़्यादा गंदगी रहती है सोरियासिस में, पैचेस बहुत ज़्यादा बैड लुकिंग होते हैं, तो उनके केसेस में हम इसको सल्फ़र से स्टार्ट करते हैं। सल्फ़र को हम वेरिंग पोटेंसीज में दे सकते हैं, 30 पोटेंसी, 200 पोटेंसी, 1 एम पोटेंसी में दे सकते हैं और इसका जो रिजल्ट है वो काफ़ी अच्छा रहता है। नेक्स्ट मेडिसिन जो होती है, जो दी जाती है, वो होती है रस्टॉक्स। रस्टॉक्स को हम देते हैं फ्रेंड्स जहाँ पर पेशेंट कहता है कि मैं एक जगह बैठ नहीं सकता, जब मैं चलता रहता हूँ तो मुझे ठीक लगता है, लेकिन जब मैं चलना शुरू करता हूँ तब मुझे तकलीफ बढ़ जाती है और जब दो चार छः कदम दस कदम कर लेता हूँ, चल लेता हूँ तो ठीक लगता है। ये भी पेशेंट बताते हैं कि सुबह उठने के बाद बेड से उतरना बहुत मुश्किल हो जाता है, वॉशरूम तक जाने में परेशानी होती है, लेकिन जब नहा धो करके वापस अपने रूटीन में लग जाता हूँ तो चीज़ें काफ़ी हद तक नॉर्मल लगते लगती हैं। तो ऐसे केसेस में हम रस्टॉक्स देते हैं जिसमें जो पेन होता है वो रिलीव करता है after walking, after motion, after exertion, तो उसको हम थर्टी पोटेंसी में दे सकते हैं। नेक्स्ट एक मेडिसिन आती है Bryonia. It is very much opposite to Rhus tox. Rhus tox में हमें मोशन से आराम मिल रहा था, ब्रायोनिया में पेशेंट क्या करेगा कि उसको पूरे दिन एक जगह बैठे रहने देगा, अपने पैरों को, या अगर जॉइंट्स में उसको प्रॉब्लम है तो अपने पैरों को पीछे छुपा के रखेगा, कहीं किसी से चोट नहीं लग जाए। तो इतना ज़्यादा वो डर रहता है और जो उसका जॉइंट्स होता है जहाँ पर उसको पेन रहता है बिल्कुल रेड दिखता है, टच करने में बहुत हीट महसूस होती है और काफ़ी ज़्यादा स्वेलिंग होती है। मोशन में बिल्कुल नहीं कर सकता, बिल्कुल मूव नहीं कर सकता, स्टैंड स्टिल रहना चाहता है। तो ऐसे केसेस में ब्रायोनिया बहुत अच्छा काम करती है। और ब्रायोनिया ऑस्टियोआर्थराइटिस के केसेस में, रूमेटॉइड आर्थराइटिस के केसेस में, हर तरह के आर्थराइटिस के केस में बहुत अच्छा काम करती है। तो ब्रायोनिया को हम वेरिंग पोटेंसी में दे सकते हैं, थर्टी, टू हंड्रेड या वन एम पोटेंसी में दिया जा सकता है, डिपेंडिंग अपॉन कि पेशेंट की क्या रिक्वायरमेंट होती है।
नेक्स्ट एक और मेडिसिन है फ्रेंड्स, वो है आर्सेनिक आयोड। अब आर्सेनिक आयोड को कहाँ देना होता है, तो पेशेंट खुद ही बताता है कि जब मेरे अपने जॉइंट्स को ठंडे पानी से धोता हूँ तो मुझे बहुत आराम मिलता है। जैसे थोड़े से गर्मी बढ़ती है पैर एकदम जलने लगते हैं, दर्द बहुत बढ़ जाता है, मैं बहुत ज़्यादा रेस्टलेस हो जाता हूँ, बहुत ज़्यादा बेचैन हो जाता हूँ, मेरी सारी परेशानी रात को बढ़ जाती है। ये कुछ इंपॉर्टेंट सिम्टम्स पेशेंट अपनी परेशानी के बारे में बताता है और कहता है कि ठंडे पानी लेकर के मन करता है कि मैं उसको धोता रहूँ अपने जॉइंट्स को, और उसके बाद मुझे काफ़ी बेटर लगता है। तो ऐसे केसेस में हम आर्सेनिक आयोड देते हैं। आर्सेनिक आयोड को भी हम थर्टी पोटेंसी में देते हैं। नेक्स्ट एक और इंपॉर्टेंट मेडिसिन है फ्रेंड्स, वो है ग्वाइकम। जो ग्वाइकम मेडिसिन होती है ये एक बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन है, चाहे आपको गाउट की प्रॉब्लम हो, चाहे आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस हो, चाहे आपको रूमेटॉइड आर्थराइटिस हो, या चाहे आपको सोरिएटिक आर्थराइटिस हो, तो हर तरह के आर्थराइटिस में ये बहुत अच्छा काम करती है। इवन ऑस्टियोपोरोसिस के केसेस में भी बहुत अच्छा काम करती है, जिसमें आपको पेन बहुत इंपॉर्टेंट हो, पेन पेन एक बहुत इंपॉर्टेंट सिम्टम हो, उस केसेस में हम ग्वाइकम देते हैं। ग्वाइकम को हम मदर टिंचर फॉर्म में यूज़ कर सकते हैं। तो नेक्स्ट जो एक इंपॉर्टेंट मेडिसिन मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, this is a combination of two mother tinctures. इसको आपको लेना है। एक मेडिसिन है करक्यूमा लॉन्गा का मदर टिंचर और दूसरी मेडिसिन है स्टेलेरिया का मदर टिंचर। ये दोनों मेडिसिन को आपको मदर टिंचर फॉर्म में लेना है और दोनों को आधे कप पानी में दस दस बूंदे डाल करके लेना है। अगर आपको अपने सिम्टम्स नहीं समझ में आ रहे हैं, आपको अपनी अपने टाइप्स नहीं पता लग रहे हैं, तभी भी आप इस मेडिसिन को ले सकते हैं। This is very very beneficial और बहुत अच्छा रिजल्ट इसका रहता है। आप इसको लंबे समय तक भी ले सकते हैं, क्योंकि ये जो मेडिसिन है दोनों ही प्लांट का एक्सट्रैक्ट है। करक्यूमा लॉन्गा आपकी हेल्दी से बनी हुई दवा है, जिसके लिए मेरी सेपरेट वीडियो भी बनी हुई है। एक एंटी इन्फ्लामेटरी मेडिसिन होती है, जितनी भी सूजन होगी, जितनी भी जलन होगी, जितना भी दर्द होगा, जितनी भी गर्माहिश आपको पैदा हो रही होगी आपके जॉइंट्स में, उसको दूर करती है। जो स्टेलेरिया मेडिसिन है, इसको आप थोड़े से गर्म ऑलिव ऑयल में डाल करके अपने पैरों की थोड़ी सी मसाज कर सकते हैं। इससे मसल्स रिलैक्स हो जाएंगे, आपको मीन वाइल आराम मिल जाएगा। लेकिन पूरे ट्रीटमेंट के लिए आपको कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन ही लेनी पड़ेगी। तो फ्रेंड्स, ये सारी इन्फॉर्मेशन है सोरिएटिक आर्थराइटिस के बारे में। जल्द से जल्द इसका इलाज शुरू किया जाए तो ये पूरी तरह से ठीक हो सकती है। अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं और बिना किसी अपॉइंटमेंट के अक्यूट कोई परेशानी है उसमें बात करना चाहते हैं तो कॉल मी फॉर ऐप का यूज़ कर सकते हैं, जिसकी बाकी की डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। और अगर आप मेरे साथ टेलीफोनिक कंसल्टेशन बुक करना चाहते हैं तो क्लिनिक के नंबर seven zero one seven double nine one nine four zero पर व्हाट्सएप करके अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। याद रखें कि बिना अपॉइंटमेंट बुक किए आप इस नंबर पर कॉल नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपका नंबर हमारे पास रजिस्टर नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ जो नोटिफिकेशन बेल है उसको भी प्रेस कर दें, जैसे कि नए नए वीडियोस के अपडेट्स आपको मिलते रहें। Wishing a very good health. Thanks for watching.